सरोकार।
उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव है और विधानसभा चुनाव को देखते हुए लगातार जो राजनीतिक दल हैं वो अपनी कोशिशें भरपूर कर रहे हैं कि जनता के बीच जाकर के अपनी बेहतर पकड़ बना सकें, एक दूसरे की कमियां बताई जाएं, सरकार ने क्या नहीं किया वो बताया जाए और सरकार लगी हुई कि विपक्ष ने अपनी सत्ता के दौरान क्या किया क्या नहीं किया ये बताया जाए। ऐसे में जो प्रत्याशियों का चुनाव है वो बहुत अहम है इस चुनाव में, क्योंकि लगातार जो प्रत्याशियों की घोषणा है वो हो रही है और ऐसे में जनता के बीच का ही कोई व्यक्ति सरकार चाहती है या फिर विपक्ष चाहता है कि लाया जाए चेहरा बना करके, जिसे भरपूर समर्थन जो है वो जनता का मिल सके। इस वक्त हम बदायूं में हैं। बदायूं वो जगह जहां से अगर बात करी जाए तो करीब छह विधानसभा सीटें रहीं। 2017 में यहां पर बीजेपी ने पांच विधानसभा सीटें जीती और एक पर समाजवादी पार्टी का कब्जा रहा। बदायूं की बात करी जाए तो बदायूं में भी बीजेपी का कब्जा रहा, लेकिन इस बार Haji Raees Ahmad साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उन्होंने समाजवादी पार्टी के चेहरे पर इस बार, समाजवादी पार्टी के चिन्ह पर इस बार जनता के बीच जाना सही समझा और इस वक्त वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस विधानसभा की समस्याएं क्या हैं, इस विधानसभा की जनता की दिक्कतें क्या हैं और उनका हल कैसे होगा। आ, सर, बहुत स्वागत है आपका Prime TV पर। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आप जब जनता के बीच जा रहे हैं, सबसे अहम बात यह है कि पांच साल बीजेपी ने इस विधानसभा में भी गुजारे, उत्तर प्रदेश में भी गुजारे, क्या समस्याएं जनता बता रही है, क्या मूल समस्याएं वो हैं जिन पर आप काम करने की सोच रहे हैं, और क्या पांच साल जो विधायक यहां पर रहे हैं, जिन्होंने अपना कार्यकाल यहां पर बिताया है, उन्होंने किस तरह से काम किया?
पिछले विगत पाँच सालों में सरकार ने ना ही उत्तर प्रदेश में ना ही हमारे ज़िले बदायूं में कोई भी विकास का काम नहीं किया है। ये जनता से भी आप जान सकते हैं, आप भी सब जगह घूम रहे हैं, विकास के नाम पे शून्य है ये लोग के। जनता को धोखा दिया है, जनता से झूठे वादे किए हैं, सिर्फ धर्म की राजनीति की है, बांटने की राजनीति की है। इस, इस, इसके अलावा इन्होंने कुछ भी नहीं किया है। ये आप पूरे शहर में घूमेंगे, पूरे विधानसभा के क्षेत्र में जाएंगे, जनता खुद आपको बता देगी। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ का प्रत्याशी हूँ इसलिए कह रहा हूँ, ये जनता के शब्द है जो मैं आपसे कह रहा हूँ। विकास के नाम पर तो कुछ भी नहीं हुआ है। अब बेरोजगारों की इतनी बड़ी संख्या हो गई है पूरे उत्तर प्रदेश की, देश की, तो आपको मालूम है, हम अपने बदायूं जिले की बात कर रहे हैं, हर लगभग लगभग जितने भी नौजवान देखेंगे आपको बेरोजगार ही यहाँ पर, या जिसके पास कुछ छोटा मोटा काम भी कर रहा है, जो उसकी क्वालिफिकेशन है, मजबूरी में उसको छोटा काम करना पड़ रहा है करके। तो एक तो बेरोजगार की बहुत बड़ी समस्या है, दूसरी समस्या है हमारे किसान भाइयों की, जो बहुत अहम समस्या है। जैसे उनको समय पे भुगतान नहीं मिलना उनकी फसल का, समय पे बीज का ना मिलना, समय पे खाद ना मिलना, और दिन रात मेहनत करते हैं। अभी जानवरों का इतना बड़ा आतंक हो गया है गांव में, मैंने देखा है सारी सारी रात इतनी कड़कती ठंड में वो अपनी फसल को रखवाते हैं, रखवाली करते हैं। और एक दिन भी किसी कारण से भूल चूक हो जाए, देर हो जाए, पूरी की पूरी फसल वो जानवर खा लेते हैं। तो जो इतना बड़ा धनराशि स्वीकृत हुई थी, जैसे हमारे गौ माता की रखवाली के लिए, गौशाला बनाने के लिए, वो राशि कहाँ गई? गाय माता तो बेचारी भूखी मर रही हैं, गौशाला में मर रही हैं, वहाँ पर सड़कों पर घूम रही हैं, किसानों की फसलें खा रही हैं। तो ये पैसे कहाँ जाते हैं इतने आते हैं विकास के नाम पर? इनका खुद का विकास तो जरूर हुआ है, पर जनता का विकास बिल्कुल भी नहीं हुआ है,
अच्छा, ये कह रहे हैं कि हमने जो विकास कर दिया, समाजवादी पार्टी जब सत्ता में थी वो नहीं कर सकती थी, और अगर वो आती भी है तो भी नहीं करेगी। दूसरी चीज, गायों की बात आपने की कि जानवरों से जो यहाँ के किसान हैं वो काफी परेशान हैं। हम भी जब कल आ रहे थे तो हमने देखा कि खेतों में लोगों ने कपड़ों से मेड़ बना रखी है ताकि जो जानवर हैं वो वो फसलों को नुकसान ना पहुंचाए। तो यहाँ पर सरकार ये कह रही है कि गौशालाएं हमने बनाई हैं, गायों के उद्धार के लिए हम काम कर रहे हैं ताकि जो गाय हैं वो गौशाला में रहें और लोगों को समस्या ना हो, किसानों को समस्या ना हो, किसान खुशहाल है। लेकिन सवाल यहां पर यह है कि पश्चिम में लगातार ये जो यूपी के सीनियर लीडर्स हैं वो लगातार बने हुए हैं, काहे का डर है उन्हें? क्या किसानों का डर है या कोई और समस्या उनके मन में बनी हुई कि इस बार पश्चिम खिसक रहा है?
बिल्कुल भी नहीं खिसक रहा है ये। हाँ, बीजेपी की तो जमीन जमीन ही खिसक गई, क्योंकि इनका विकास हुआ है, वो सोशल मीडिया पे इन्होंने विकास जरूर किया है। धरातल पर जाएंगे तो विकास के नाम पे कुछ भी नहीं है। आपने खुद ही अपने प्रश्न का उत्तर दे दिया कि आपने खुद देखा कि किसान किस तरह से अपने खेत की रखवाली कर रहे हैं, कपड़े बांध दिए हैं उन्होंने। इतनी कड़क ठंड है यहाँ पर, माइनस में ही पहुंच जाता है कभी कभी। तो ऐसी ठंड में बेचारा किसान की कितनी बुरी हालत है, दुर्दशा हो रही है कि उसको अपनी फसल को रखवाना पड़ रहा है। एक दिन भी अगर नहीं रखा सकता है, उसकी फसल बर्बाद हो जाती है। इसी तरह स्वास्थ्य के मामले में देखेंगे, यहाँ पर माननीय अखिलेश यादव जी ने एक बहुत बड़ा मेडिकल कॉलेज बनाया था यहाँ पर, वो उसका काम कुछ भी अब तक आगे बढ़ नहीं पाया। वहाँ पर इतनी बुरी दुर्दशा है मरीजों की, आप देखेंगे तो आपको आंखों में आंसू आ जाएंगे। कोई भी इलाज नहीं हो पा रहा है, मशीनें बंद पड़ी हैं, डॉक्टर्स हैं नहीं, मरीजों को खाना पूर्ति की जाती है, उनको रिफर कर दिया जाता है बरेली जाइए आप, उनको कह दिया जाता है आप दिल्ली जाइए। तो एक गरीब किसान, एक गरीब आदमी इतना महंगा इलाज दिल्ली, लखनऊ, कानपुर जाके कैसे करा सकता है? जो इतना सैकड़ों करोड़ की लागत से जनता के पैसे से बनाया गया है, आप उसको बनी बनाई चीज को आप आगे नहीं बना सकते हैं करके दूसरा बनाना छोड़ दीजिए। एक भी शिक्षा संस्था नहीं है बदायूं के अंदर। हमारे जो शहर के लोग हैं, नौजवान लड़के लड़कियां हैं, हायर एजुकेशन के लिए कहाँ जाएं, कहाँ भटके हैं वो? उनके पास हायर एजुकेशन की एक भी संस्थान बनाई हो तो आप बता दें। यहाँ पर शहर की इतनी दुर्दशा है, आपने देखा होगा, सड़कें टूटी पड़ी हैं, कचरे के ढेर पड़े हैं, गंदगी का अंबार लगा हुआ है, पानी जगह जगह बह रहा है करके। ये बदायूं शहर आप कह सकते हैं इसके लिए? बिल्कुल भी नहीं है। तो इन सब चीज़ों से जनता बहुत परेशान हो गई है, जनता में बहुत रोष है।
सभी वर्ग के, सभी समाज के लोगों ने मन बना लिया है कि बीजेपी सरकार का सफाया करना है और समाजी, समाजवादी पार्टी को लाना है। समाजवादी पार्टी जांची हुई है, परखी हुई है, उसने काम किए हैं। समाजवादी सरकार जब थी, चाहे वो मेट्रो हो, हाईवे हो, ओवर ब्रिज हो, इंस्टीट्यूशन हो, एक ढेरों बड़े लिस्ट है जिन्होंने काम किए। हाँ, इन्होंने एक काम और किया है, जो माननीय अखिलेश यादव जी ने काम किए थे उसके फीते जरूर इन्होंने काटे हैं।
अच्छा, यहाँ पर एक सवाल ये बनता है कि धर्म के नाम पर भी कहीं ना कहीं मामले एक बार फिर से गरमाए जा रहे हैं, चाहे वो जिन्ना की बात कर लीजिए, अखिलेश जी को बीच में लाया जा रहा है, तो क्या पोलराइज करने से इस बार बदायूं में कोई इफेक्ट पड़ेगा या उत्तर प्रदेश में?
तो इस तरह की बातों से, धर्म की बातों से जो एक बार सत्ता में ये आ गए, जनता ने विश्वास किया, इनकी पोल खुल चुकी है। अब जनता समझ चुकी है ये झूठ बोलते हैं। आज हर वर्ग का व्यक्ति जो है प्रभावित है, दुखी है, चाहे वो व्यापारी वर्ग हो, चाहे दूसरे लोग हों, या उनके जो समर्थक थे, कट्टर समर्थक थे, वो खुद उनसे परेशान आ गए हैं, वो खुद हमको समर्थन दे रहे हैं। बदायूं जिले के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि हर जात का, हर धर्म का, हर समाज का व्यक्ति मुझसे जुड़ा हुआ है और सब मुझे समर्थन दे रहे हैं। उन सबको मेरे बारे में व्यक्तिगत तौर पर मालूम है कि रईस भाई कितने ईमानदार आदमी हैं और क्यों हमारे बीच में आए। मेरा एक ही उद्देश्य है कि समाज की सेवा करना। इन्हीं वजह से, इन्हीं कारणों से माननीय अखिलेश यादव जी ने मुझे खास करके 115 बदायूं विधानसभा में भेजा है कि रईस भाई आप जाइए, आप वहाँ के जनता के कार्य जो रुके पड़े हैं उनको करने की जिम्मेदारी आपकी है। उन कार्यों को करने के लिए आया हूँ। जनता के बीच में जनता का सेवक बन के और समाजवादी पार्टी का सिपाही बन के मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। और मैं अपने जो कह रहा हूँ वो करके दिखाता हूँ। मेरे बारे में मशहूर है कि Haji Raees Ahmad जो कहते हैं वो करते हैं, बीजेपी जो कहती है वो कभी नहीं करती है, समाजवादी पार्टी जो कहती है वो करती है। जो मैं कह रहा हूँ उसके नतीजे छः महीने के अंदर जैसी सरकार बनेगी आपको दिखने शुरू हो जाएंगे।
विधानसभा की जनता के लिए क्या कहेंगे?
विधानसभा की जनता के लिए मैं यही कहूँगा, जो मुसीबत थी इन्होंने दी है, उनको त्रस्त किया है, उनका अपमान किया है, जो दुख के दिन है वो दुख के दिन दूर होने का समय आ गया है। मैं उनके बीच में समाजवादी पार्टी का सिपाही बन के मौजूद हूँ। उनकी जो समस्याएं हैं मुझे पता है भली भांति। मैं पंद्रह साल से जनता के बीच में हूँ, चाहे बेरोजगार की समस्या हो, शिक्षा की समस्या हो, चाहे उनके स्वास्थ्य की समस्या हो, शहर के नवीनीकरण की समस्या हो। मेरा एक प्रमुख एजेंडा है बदायूं शहर का विकास करना, एक नया शहर बनाना, एक आधुनिक शहर बनाना जिसमें सारी सुख संपदाएं होती हैं, सुख सुविधाएं होती हैं, चाहे अस्पताल है, ट्रांसपोर्ट का साधन है, अच्छे इंस्टीट्यूशंस हैं, बच्चों के लिए पार्क है, बुजुर्ग महिलाओं का उनके लिए पेंशन दिलवाना है, उनका मान सम्मान करना है। ये सारी चीज़ों को मैं तुरंत लागू करूँ, करवाऊंगा और उन पर काम करूंगा।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये थे Haji Raees Ahmad साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जनता के बीच इनको चुना इसीलिए गया है कि वो जनता के बीच जाकर के इस विधानसभा का बेहतर विकास कर सकें। यहाँ पर जो रोड की कनेक्टिविटी है, यहाँ पर जो बिजली की समस्या है, जो किसानों की समस्या है, जो स्वास्थ्य की समस्या है, उन समस्याओं का हल निकाल सके, ताकि जनता ने जिसके ऊपर भरोसा किया है उसे वो उनको ये लगे कि जिस पर उन्होंने भरोसा किया है उन्होंने उनके लिए काम किया है, विकास के लिए काम किया है। विधानसभा चुनाव की ये जो लड़ाई है काफी अहम होती जा रही है। लगातार जो कोशिशें हैं सरकारों की, लगातार जो कोशिशें हैं विपक्ष की, वो बढ़ती जा रही हैं। क्षेत्रों का दौरा, डोर टू डोर कैंपेनिंग, और प्रयास यही है कि जनता के पीछे जाकर भरोसा दिलाया जाए। देखना ही होगा कि नतीजे क्या होंगे, लेकिन इस विधानसभा में जो लड़ाई वो काफी रोचक है। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं नितिन, prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम।